और फिर दोस्तों क्या हाल चाल है, तो आजकल काफी ज्यादा गर्मी पड़ रही है और गर्मी के वजह से AC blast हो रहे हैं। हाल ही में यूपी में, राजस्थान में और नोएडा में एक फ्लैट के अंदर भी AC blast हुआ है। हालांकि जब भी AC blast होते हैं ज्यादातर न्यूज में आते नहीं है, लेकिन कई बार AC blast होने के बाद में बहुत ज्यादा नुकसान होता है, तो कई बार वो चीजें न्यूज में आ जाती है। तो हाल ही में जो नोएडा में AC blast हुआ है उसके बारे में न्यूज पे दिखाया गया है, जिसमें बताया गया है कि दो फ्लैट जो है वो आग की चपेट में आ गए। AC blast होने के बाद में बहुत भयंकर आग लग गई घर के अंदर। अब AC blast होने का रीजन जो बताया गया है वो शॉर्ट सर्किट का रीजन बताया गया है। शॉर्ट सर्किट की वजह से AC में आग लग गई और वो धीरे धीरे बहुत तेजी से फैल गई पूरे फ्लैट को, और उसके साथ में जो ऊपर का फ्लैट था उसको भी अपने चपेट में ले लिया। अब देखिए, आप में से काफी सारे नए टेक्नीशियन भाई ये सोचते होंगे कि आखिर ये AC blast होते क्यों हैं, और कई सारे फ्रेंड AC का काम करते समय डरते भी होंगे कि कहीं हमारे काम के समय AC ना blast हो जाए। तो देखिए, डरना भी जरूरी है। कई बार हम ऐसी कोई गलती कर देते हैं जिसकी वजह से AC blast हो जाता है, या कई बार टेक्निकल इश्यू की वजह से भी AC blast हो जाते हैं। कई बार हमें ऐसी न्यूज भी देखने को मिली है कि AC में गैस भरते समय AC blast हो गया, काफी सारे टेक्नीशियन घायल भी हुए, काफी सारे टेक्नीशियन और काफी सारे टेक्नीशियनों ने अपनी जान भी गंवाई है AC के रिपेयरिंग करते समय, AC में गैस भरते समय। तो यहाँ पे मैं आपको पांच ऐसे रीजन बताऊंगा जिसकी वजह से AC blast हो जाते हैं। हालांकि हमने पहले भी वीडियो बनाया था जिसमें मैंने बताया था कि AC किस कारण की वजह से blast होते हैं और किस तरह से आप उससे बच सकते हैं। अब देखिए, AC blast होने के वैसे तो बहुत सारे रीजन होते हैं। कई बार ऐसे रीजन भी होते हैं, कई बार हम भी सोचते हैं कि क्या इस कारण की वजह से भी AC blast हो सकता है। तो ऐसे कई कारण हो सकते हैं AC blast होने के, लेकिन पांच ऐसे मुख्य कारण बताने वाला हूं जिससे आप सावधान रह सकते हैं और यदि आपके यहाँ पे AC लग रहा है तो आप भी उस चीज से बच सकते हैं। हम में से काफी सारे लोगों को पता है कि राजस्थान में, यूपी में, दिल्ली में, हरियाणा में, पंजाब में बहुत ज्यादा गर्मी पड़ रही है और वहां का टेम्परेचर इतना हाई है, इतनी गर्मी है, लोग चौबीस घंटे AC चालू रख रहे हैं। तो देखिए, सीधी सी बात है, अगर चौबीस घंटे AC चलेगा तो कंप्रेसर बहुत ज्यादा हीट हो जाएगा, कंप्रेसर बहुत ज्यादा गर्म हो जाएगा और कई बार वायरों के ऊपर भी लोड पड़ता है और गर्म होने की वजह से वायरों के ऊपर लोड पड़ने की वजह से शॉर्ट सर्किट होता है और शॉर्ट सर्किट होगा तो AC blast होगा, AC में आग लग जाएगी। ये चीजें तो काफी सारे लोगों को पता ही होगी। अगर आप इन चीजों का ध्यान रख लेंगे तो आपका AC blast नहीं होगा। और हमारे टेक्नीशियन भाई अगर ये वीडियो देख रहे हैं तो अपने कस्टमर को इन चीजों के बारे में जरूर समझ। तो बिना स्किप करे इस वीडियो को देखिए, तभी आपको सारी चीजें समझ में आएगी, क्योंकि आधी अधूरी बातें कई बार हमें मुसीबत में भी डाल देती। अब देखिए, यहाँ पे मैं आपको एक चीज क्लियर कर देता हूँ, AC के काम में, फ्रिज के काम में मुझे दस साल से ज्यादा का एक्सपीरियंस है। बाकी इलेक्ट्रिशियन, home appliances वगैरह के काम का जो एक्सपीरियंस है वो सत्रह साल से ज्यादा हो चुके हैं। तो यहाँ पे मैं जो चीजें बता रहा हूँ उस एक्सपीरियंस से आपको बता रहा हूँ और कई बड़े टेक्नीशियनों ने भी ये बात कही है, तो ध्यान से सुनिए। तो सबसे पहले आपको ये ध्यान रखना है कि जब भी आप AC लगवाते हैं तो उसका आउटडोर हमेशा छाव में लगाइए। इससे पहले भी मैंने एक वीडियो में बताया था। अगर यदि आपके पास में ऐसा कोई ऑप्शन नहीं है कि आपका आउटडोर यूनिट छाव में नहीं लग सकता, तो हो सके तो उसके ऊपर छाव करिए या कोई ना कोई ऐसी चीज आप बना दीजिए जिससे आउटडोर यूनिट के ऊपर छाव हो सके। आजकल काफी सारी चीजें आती है कि आउटडोर यूनिट को आप धूप से बचा सकते हैं, वो सारे उपाय आप करके देख सकते हैं। अमेजोन पे बड़े आसानी से मिल जाती है या आपके आसपास के मार्केट में जाके ट्राई कर सकते हैं। इससे क्या होगा कि आपके AC का जो टेम्परेचर है आउटडोर यूनिट का वो नॉर्मल रहेगा, कंप्रेसर ज़्यादा गर्म नहीं होगा और कंप्रेसर ज़्यादा गर्म नहीं होगा तो वो blast होने के चांस वहाँ पे नहीं रहते हैं, क्योंकि कंप्रेसर ज़्यादा blast होगा तो कंप्रेसर में शॉर्ट सर्किट होगा और शॉर्ट सर्किट होगा तो आग लगेगी लगेगी और AC जल जाएगा। तो ये चीज का खास तौर पे ध्यान रखें। दूसरी बात, हमेशा आपके AC की समय समय पे सर्विसिंग करा लेनी चाहिए। काफी सारे लोग AC लगवा लेते हैं लेकिन चार चार साल तीन तीन साल तक उसकी सर्विस नहीं कराते। और आउटडोर यूनिट के पास में जो कंडेंसर लगा हुआ होता है, जिसकी हीट ऑफ को बाहर फेंकने के लिए फैन लगा हुआ होता है, वो प्रॉपर तरीके से उसकी हीट को बाहर नहीं फेंक पाता, क्योंकि आउटडोर यूनिट के ऊपर इतनी धूल जम गई है, इतनी गंदगी जम गई है, जिसकी वजह से आउटडोर यूनिट बहुत ज्यादा हीट हो जाता है। तो इस केस में कई बार AC पुराने मॉडल के है वो तो कई बार blast हो ही जाता है, लेकिन आजकल के कई ऐसी टेक्नोलॉजी के AC है जिनमें अगर इस तरह की प्रॉब्लम आती है तो आउटडोर यूनिट जो है ऑटोमेटिक बंद हो जाता है, आउटडोर यूनिट चलता ही नहीं। अगर टेम्परेचर ज्यादा आएगा तो आउटडोर यूनिट का कंप्रेसर जो है वो ट्रिप हो जाएगा और चलेगा भी नहीं। तो इस चीज का आपको हमेशा ध्यान रखना है कि समय समय पे AC की सर्विसिंग करा लेनी चाहिए। अगर आपको बेहतर कूलिंग चाहिए और आपके AC की लाइफ अच्छी चाहिए तो सर्विस टाइम टू टाइम करा लीजिए। अगर आपको लगता है कि हर महीने उसकी सर्विस की जरूरत पड़ती है तो हर महीने करा लीजिए। बाकी तो AC की सर्विस डिपेंड करती है कि आप किस एरिया में रहते हैं, किस मोहल्ले में रहते हैं। कई बार हमारा AC ऐसी जगह पे होता है जहाँ पे रोड चलती रहती है, जहाँ पे धूल बहुत ज्यादा आती है, जिसकी वजह से AC हर पंद्रह दिन में, महीने भर में गंदे हो जाते हैं। तो उससे कोई फर्क नहीं पड़ता, लेकिन आप इस समय समय पे उसका उसकी सर्विसिंग करा लेंगे, उसकी सफाई करा लेंगे तो इस चीज से आप बच सकते हैं, आपका AC खराब भी नहीं होगा और आपकी AC की कूलिंग भी बरकरार रहेगी। तो उम्मीद करता हूं आपको समझ में आ गया। तीसरी समस्या काफी सारे एक्सपर्ट ने भी बताया है कि अगर AC के अंदर अगर डुप्लीकेट गैस डालते हैं तो उसकी वजह से भी आउटडोर यूनिट का टेम्परेचर जो है वो बढ़ जाता है और blast होने के चांसेस ज्यादा बढ़ जाते हैं। तो आजकल मार्केट में बहुत ज्यादा डुप्लीकेट गैस जो है वो बेची जा रही है। ओरिजिनल गैस के जो रेट होती है वो डुप्लीकेट गैस से कुछ ज्यादा होती है, इस वजह से काफी सारे लोग जो है डुप्लीकेट गैस का इस्तेमाल करते हैं। तो इन चीजों से बचिए। मैं काफी सारे टेक्नीशियन भाइयों को बोलूंगा अगर कस्टमर पैसे देने के लिए तैयार है तो आप ओरिजिनल गैस ही डालिए, ताकि आप भी सेफ रहे और दूसरा टेक्नीशियन आके अगर उस पर काम करे तो वो भी सेफ रहे। जरूरी नहीं है कि मार्केट में सिर्फ डुप्लीकेट गैस ही मिलती है, ओरिजिनल गैस भी मिलती है। बस ओरिजिनल गैस जो है वो बहुत कम लोग रखते हैं क्योंकि ज्यादातर टेक्नीशियन खरीदते नहीं है महंगी होने की वजह से। तो इस चीज का भी आपको खास तौर पर ध्यान रखना है कि ओरिजिनल गैस का ही इस्तेमाल करें। अगर कस्टमर पैसे देने के लिए तैयार है तो हमें क्या प्रॉब्लम है ओरिजिनल गैस डालने से, तो इस चीज का खास तौर पर ध्यान रखिए। और जिनके यहाँ पे AC लग रहा है उनसे भी निवेदन है कि ओरिजिनल गैस ही डलवाइए, पैसे ज्यादा लगे तो लगे, लेकिन आपके AC की सेफ्टी हमेशा बनी रहेगी और आपके AC की ड्यूरेबिलिटी भी अच्छी रहेगी और कूलिंग भी अच्छी होगी। चौथी समस्या, सप्लाई में कई बार प्रॉब्लम हो जाती है। जो हमारे इंडोर से आउटडोर की सप्लाई होती है या AC की जो पावर सप्लाई लगी हुई होती है, उनके बीच में कई बार हम जॉइंट लगा देते हैं और जॉइंट जो है वो ज्यादा लोड पड़ने की वजह से, गर्म होने की वजह से बीच में स्पार्क करने लगते हैं, शॉर्ट सर्किट करने लगते हैं। तो इस चीज का भी आपको ध्यान रखना है कि जहां जहां पे भी जॉइंट है समय समय पे उन जॉइंटों को हमेशा चेक कर लीजिए। अगर जॉइंट आपको लग रहा है कि गर्म हो रहे हैं, जॉइंट के ऊपर जो टेप लगाई हुई है वो पिघल रही है या जॉइंट में स्पार्क हो रहा है, तो तुरंत उस जॉइंट को सही करवाइए और हो सके तो जॉइंट हटा करके एक प्रॉपर तरीके से पूरी की पूरी लाइन नहीं डलवाइए। AC के मामले में कभी भी इंडोर से आउटडोर की वायर को जॉइंट में ना लगाए और मेन AC की सप्लाई भी अगर लगा रहे हैं तो उसे भी जॉइंट में ना लगाए, पूरी साबुत सप्लाई लगाए। मीटर के पास से पूरी साबुत सप्लाई लगाएंगे तो बीच में जो जॉइंट होगा उससे हमें कोई फर्क नहीं पड़ेगा, लेकिन डायरेक्ट मीटर के पास से, एम सी बी के पास से जो सप्लाई आती है AC में लगती है, तो जब भी शॉर्ट सर्किट होगा तो एम सी बी जो है वो ट्रिप हो जाएगी, जिससे शॉर्ट सर्किट के चांस बहुत कम हो जाएंगे। बहुत कम ही क्या, बिल्कुल ना के बराबर हो जाए। तो यहाँ पे मैंने जो भी आपको चारों बातें बताई है, इन चारों बातों का आपको हमेशा ध्यान रखना है। अगर इन चारों चीजों को भी अच्छे से फॉलो कर लेंगे तो टेक्नीशियन भाइयों को कभी कोई दिक्कत नहीं आएगी और जिनके यहाँ पे AC लगा हुआ है उनके AC में भी कभी कोई प्रॉब्लम नहीं होगी। अब जैसे कि मैंने बताया कि AC blast होने के, AC में आग लगने के बहुत सारे रीजन हो सकते हैं। कई बार हम भी उन चीजों को देख करके ये सोचते हैं कि क्या इस कारण के वजह से भी AC blast हो सकता है, क्योंकि भैया इलेक्ट्रॉनिक चीज है और टेक्निकल रीजन की वजह से कभी भी कोई भी नुकसान हो सकता है, कोई भी अप्लायंसेस खराब हो सकता है। तो कोई भी इस बात को प्रॉपर तरीके से नहीं बता सकता कि आखिर ये चीज हुई क्यों। तो उम्मीद करता हूं आपको यहाँ पे सारी चीजें समझ में आ गई और उम्मीद करता हूँ ये वीडियो आपके लिए काफी हेल्पफुल रहा है। तो प्लीज वीडियो को लाइक कीजिए, वीडियो को शेयर कीजिए और इसी तरह के इंटरेस्टिंग वीडियो देखने के लिए नीचे लाल बटन दे रखा है उसके ऊपर क्लिक करके सब्सक्राइब कर लीजिए, घंटी का बटन दबाइए। जब भी नया वीडियो डालेंगे हर वीडियो से आपको कुछ ना कुछ सीखने को जरूर मिलेगा।